नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। बच्चों, बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए अगर कोई दे सकता है नए वर्ष पे, और लगातार देखा जाए तो पुलिस भर्ती बोर्ड कहीं ना कहीं वाकई में बहुत अच्छा काम कर रहा है। ये कुछ आप लोगों के प्रयासों से, आप लोग का जो जाना होता है, आप लोग जो इतनी हम लोग की बात मान लेते हो कि भर्ती बोर्ड जाके अपनी बातें वहाँ पे रख देते हो, और भर्ती बोर्ड वाले कहीं ना कहीं इस चीज़ के बहुत ही ज़्यादा फेवर में रहते हैं कि स्टूडेंट आए, उनसे अपनी समस्या बताए। और एक बहुत बड़ी खुशखबरी आपके सामने आ गई है। खुशखबरी में इन शॉर्ट में आपको इतना बता दूं बस कि जो यूपीएसआई नागरिक पुलिस वाले में और एक दूसरी वैकेंसी हुई थी तेरह सौ उनतीस पद के लिए UPSI CONFIDENTIAL और यूपीएएसआई क्लर्क और अकाउंट के लिए, दोनों वैकेंसियां क्योंकि साथ में हुई थी, उनके चलते बहुत सारे बच्चे यहाँ पे देखा जाए तो दोनों एक साथ में फॉर्म भरे थे, एक साथ पेपर दिए, एक साथ सेलेक्ट भी हो गए थे। बहुत सारे बच्चे हमें कॉल करके कहते थे कि सर वो बच्चे वहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे छोड़ देंगे, वो सीटें वैकेंट रह जाएंगी, उसका क्या होगा। तो देखो बच्चों, मैं अब तब भी आपसे यही कहता था कि ये सब कुछ भर्ती बोर्ड के हाथ में है और इसका कोई भी ऐसा प्रावधान अभी तक बना नहीं है। अगर भर्ती बोर्ड चाहे तो नियमावली में चेंज करवा सकता है। होता क्या है, जब भी कोई भी वैकेंसी की भी विज्ञप्ति होती है, अधियाचन आते हैं, पूरा प्रोसेस होता है, जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उनसे अधियाचन लिया जाता है, अधियाचन के बाद इतने पद पता चलते हैं, उसके बाद उसके सापेक्ष में वैकेंसी निकाली जाती है, उसके लिए लिखित परीक्षा होती है, कई सारे चरण होते हैं, डीबी, पीएसटी, मेडिकल और उसके बाद बाकी जो शारीरिक क्षमता परीक्षा होती है। इन सब होने के बावजूद जब फाइनल मेरिट बनती है, उसके बाद ये दोबारा से जो फाइलें आपकी होती हैं वो फिर से उन विभागों को, डिपार्टमेंट्स को या स्थानों पर जो थाना है कहीं जहाँ पे भी उनकी नियुक्ति होनी होती है वहाँ पे भेजी जाती है। और अगर वो पद भर गए तब तो ठीक है, बच्चा वहाँ पे सिलेक्शन लेने के बाद भी ज्वाइन करने नहीं जाता है तो उसमें ना भर्ती बोर्ड कुछ करता है ना ही विभाग कुछ करता है, फिर वो दूसरे साइकिल में चली जाती है, फिर से अधियाचन लिए जाते हैं, फिर से होता है, और इन्हीं को बोलते हैं सीटें बैकलॉग। लेकिन इस बार भर्ती बोर्ड ने बहुत अच्छा कर दिया है। अभी आप लोगों ने अगर जानकारी प्राप्त कर ली हो तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ। और टीम Pariksha Plus उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड कोई भी परीक्षा हो, या S UP S I का हो, ए एस I का हो, यूपीपी हो, कांस्टेबल का हो, सबके लिए हमेशा नंबर एक पे सबसे बढ़िया, सबसे सटीक खबर लेके आता है और सबसे जेन्युइन लेके आता है। अगर आप चैनल पे नए हो, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड से परीक्षा से किसी से भी संबंधित तैयारी कर लो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। अगर देखा जाए यहाँ पे उत्तर प्रदेश पुलिस में उप निरीक्षक नागरिक पुलिस एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती 2020-21 एवं उप निरीक्षक गोपनीय, सहायक उप निरीक्षक लिपिक एवं सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2020-21 दोनों एक ही वर्ष की भर्तियां हैं। 124 अभ्यर्थी के संबंध में एक विज्ञप्ति सूचना है, मैं इसे पढ़ के आपको बता देता हूं। इन शॉर्ट 124 बच्चे ऐसे पाए गए हैं, हाँ।
124 बच्चे ऐसे पाए गए हैं जो दोनों पे ही क्या हो गए हैं, सेलेक्ट हो गए हैं। हालांकि इन्हें संख्या 124 ही क्यों कम है ये तो मुझे नहीं पता, ज़्यादा होनी चाहिए, बट फिर भी मैं आपको एक बार ये पढ़ता हूँ, उन बच्चों को भी दिखा देता हूँ कहाँ पे क्या चीज़ है। और इन्होंने ये बोला है, इसमें आप डेट बस देख लो, दिनांक 16 जनवरी, आज ही अभी एकदम गरम गरम ये विज्ञप्ति आई हुई है। और बारह छः दो हज़ार इन्होंने यही बोला है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा विज्ञप्ति संख्या पीआरपीबी दो, ये है दिनांक बारह छः दो हज़ार बाईस को आई थी, के माध्यम से पुरुषों एवं महिलाओं के लिए उप निरीक्षक नागरिक पुलिस तथा पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर में इसकी वैकेंसी ली गई थी, जिसके लिए जो फाइनल मेरिट लिस्ट था one B, two B, three B, एक सौ चौबीस बी, ऐसे करके यहाँ पे टोटल 124 लिस्ट इसकी निकाली गई थी। ऐसे ही यहाँ पे यह सभी 124 अभ्यर्थीगण उपरोक्त विज्ञप्ति दिनांक 12/6/2022 के द्वारा उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस प्लाटून कमांडर के पद पर चयनित हैं। मतलब इस कॉलम में जो एसआई नागरिक पुलिस वाले थे उनमें सेलेक्टेड बच्चों की लिस्ट की बात जिक्र किया गया है। इसमें जो कॉन्फिडेंशियल और अकाउंट विजिलेंस और यहाँ पे एएसआईएम इनके जो चयनित हैं एक से लेके 124 ए तक जो इनकी लिस्ट थी उसके जिक्र किया गया है। उसके बाद ये बोला गया है कि ऐसे 124, कुल 124 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका चयन पूर्व में उप निरीक्षक police platoon commander PSC FSSO के पद पर किया गया था और उन्हीं अभ्यर्थियों का चयन दोबारा किस पे हुआ है, एसआई ASI कॉन्फिडेंशियल और यहाँ पे विजिलेंस वाले पद पे हो गया है। अब ये कह रहे हैं कि भाई अगर नागरिक पुलिस का देखा जाए तो उनका जो ग्रेड पे है वो बयालीस सौ पे बैंड पे है, तिरानबे सौ से लेके चौंतीस हजार आठ सौ, जबकि जो एएसआई मिनिस्टीरियल वाला है उसका बोल रहे हैं कि ये अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे है। तो इस अनुसार जो यूपीएसआई नागरिक पुलिस है उनका वेतनमान अच्छा है और जो इनका है एएसआई का, एसआई कॉन्फिडेंशियल की बात नहीं कर रहा हूं, एएसआई मिनिस्टीरियल और एएसआई अकाउंट की बात कर रहा हूं, उनका वेतनमान अट्ठाईस सौ है और वो निम्न है वेतनमान के अनुसार। तो भर्ती बोर्ड ने यह डिसाइड किया है कि जो बच्चे कॉमन हैं उनका इस वाले पद से, मतलब एएसआई क्लर्क और अकाउंट से निरस्त करके उन्हें किस में डाल दिया गया है, उनको नागरिक पुलिस में, क्योंकि उन्हें प्रायोरिटी दी गई है, वो वेतनमान ज़्यादा अच्छा है तो उसमें सम्मिलित कर लिया गया है। इसका मतलब यहाँ पे 124 सीटें और वैकेंट रह जाएंगी। तेरह सौ उनतीस पद में मैं आपको बता दूं कि एक सौ बहत्तर पद एसआई स्टेनो का है ना, जिसकी बात किया जाए कॉन्फिडेंशियल का, और उसके बाद 124 ये, तो कुल मिला के 124 और एक सौ बहत्तर, यहाँ पे 300 पद तेरह सौ उनतीस में, मतलब केवल 1000 पद वहां पे केवल भरे गए हैं। यहाँ पे और भी यहाँ पे क्या होंगी, सीटें खाली हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी, सीटें खाली हो जाएंगी। तो उनके लिए अभी तो इन्होंने केवल 124 पद की बात की है, लेकिन अगर आपका थोड़ा सा प्रयास रहेगा, हम लोग का भी थोड़ा प्रयास रहेगा और आप लोग एकत्रित होकर इकट्ठा होकर जाओगे भर्ती बोर्ड को बोलोगे कि कॉन्फिडेंशियल का जो एसआई वाला कॉन्फिडेंशियल है उसमें एक सौ बहत्तर पद हो गए हैं, उनका फिर से ये भर्ती कंप्लीट न करा के रिजल्ट रिवाइज, क्योंकि इन्होंने साफ साफ बोला है कि रिजल्ट को रिवाइज किया जाए। अतः बोर्ड द्वारा निर्णय लिया गया है कि उक्त 124 अभ्यर्थियों का चयन पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा एवं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक सतर्कता के पद पर अंतिम चयन सूची से डीलिस्ट कर दिया जाए। उपरोक्त डीलिस्टिंग के विरुद्ध यदि कोई प्रत्यावेदन देना चाहता है तो दिनांक उन्नीस एक दो हजार तेईस को समय सायकाल छह तक, छह बजे तक बोर्ड में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर अथवा अपना हस्ताक्षर युक्त प्रत्यावेदन बोर्ड के ईमेल इस पे दे दे। कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जिन्हें यही चाहिए होगा, नागरिक में नहीं जाना चाह रहे होंगे, आराम की जॉब चाह रहे होंगे, क्लरिकल जॉब चाह रहे होंगे, कुछ ऐसी बच्चियां होंगी, महिलाएं होंगी, वो ऐसा चाह रही होंगी, तो वो अपना प्रत्यावेदन उन्नीस जनवरी तक दे सकते हैं शाम के छह बजे तक। उसके बाद नहीं माना जाएगा। मेल को थ्रू दे सकते हैं या फिर भर्ती बोर्ड जाके दे सकते हैं, छह बजे तक जाके जमा कर सकते हैं। उसके बाद ये क्या होगा, उसके बाद निरस्त करके इनका जो रिजल्ट होगा दोबारा से रिवाइज किया जाएगा, दोबारा से रिवाइज किया जाएगा। इस चीज को देख सकते हैं। बोर्ड ने निर्णय लिया है कि उस में दिए गए 124 अभ्यर्थीगण जिनका चयन बोर्ड विज्ञप्तियों के अंतिम चयन परिणाम में हुआ है, उनके निरस्त कर दिया जाए तथा अंतिम चयन परिणाम को पुनरीक्षित किया जाए, दोबारा से रिवाइज किया जाए। तो यहाँ पे जो स्टेनो वाले बच्चे उनके लिए भी एक बहुत तेजी से एक बोल सकते हो कि बहुत जबरदस्त, बहुत खुशी की लहर है। और अब कंफर्म है, थोड़ा सा और प्रयास कर लोगे तो एक सौ बहत्तर पद वो, 124 वो पद वो, लगभग आपके तीन सौ पद जो खाली सीटें गई हैं उन पे दोबारा से रिजल्ट रिवाइज होगा। और बहुत सारे बच्चे जो कुछ दशमलव से रह गए हैं, बहुत सारे बच्चे जो एक आध नंबर से रह गए हैं, बहुत अच्छा सब कुछ था। और एक चीज़ और, रिजल्ट रिवाइज हुआ है तो जो पुराना थोड़ा सा मैटर था कि क्या जिनका स्टेनो भी अच्छा हुआ है, मार्क्स भी ज़्यादा होने के बाद भी स्टेनो में फेल हो गए, हो सकता है वो पूरी ही प्रक्रिया इसमें सम्मिलित कर ली जाए, ये एक बहाना हो, क्योंकि अगर रिजल्ट गड़बड़ हुआ होगा तो ultimately S I S I S I confidential, A S I clerk और मिनिस्ट्रियल की बात कर रहा हूँ, विजिलेंस वाले की बात कर रहा हूँ, इन बच्चों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। नागरिक पुलिस वालों में तो कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस नहीं आएगा, उनके लिए कोई चेंज नहीं है, बट जो ये वाली भर्ती है गोपनीय वाली, ये बहुत अच्छी आपके लिए खबर है। तो एक बार खुशी से, ये खुशी का पल है, एक बार झूम जाइए अच्छे से। और आ, मैं चाहता हूं कि टीम Parikshaplus ऐसे अच्छे खबर आपको हमेशा देता रहे। मैं एक बार वो आपको लिस्ट भी दिखा दे रहा हूं, वो कौन कौन से बच्चे हैं जल्दी से। हाँ, जो आ, यहाँ पे अभ्यर्थियों की सूची में एक बार जल्दी से आपको दिखा देता हूं। ये है वो अभ्यर्थियों की सूची, जैसे इसमें दिया है रजिस्ट्रेशन नंबर, ये एएसआई मिनिस्टीरियल में भी हुआ है, SI confidential police, SI CP civil police में भी हुआ है, जैसे अनमोल चौधरी नाम का लड़का है, ठीक है। ऐसे ही देखा जाए तो आ, ये registration number two A two B list में भी है, ऐसे तीसरा रजिस्ट्रेशन इसमें भी है, एएसआई अकाउंट में हुआ है और एसआई नागरिक पुलिस में हुआ है। तो ये मैक्सिमम जो पद हैं ये एएसआई वाले ही हुए हैं, ठीक है। अच्छा, निरस्त केवल एएसआई का ही इसलिए कर रहा है क्योंकि जो एसआई कॉन्फिडेंशियल का वेतनमान है और एसआई सिविल पुलिस का जो वेतनमान है वो दोनों का लगभग सेम है, इसलिए स्टेनो वालों को वहां पे छेड़खान नहीं, छेड़खानी नहीं करेंगे, एक बात समझिएगा। लेकिन फिर भी एक सीटें खाली हैं भाई आप लोग की, तो आप लोग तो वैसे ही खुश रहो, उतने भी नहीं फिल होने हैं। तो आप लोग जो भी स्टेनो अच्छे से दे के आए हो पूरा दम लगा दो। तो एएसआई मिनिस्टीरियल वाली, मतलब एएसआई वाले पद दोनों, अकाउंट और मिनिस्टीरियल वाले दोनों पद की मैं बात कर रहा हूँ। ऐसे कितने बच्चे हैं? टोटल 124 बच्चे हैं। ऐसे 124 बच्चों की इन्होंने लिस्ट निकाली है। तो इसके लिए ये फिर से आपको एक खुशी का खुश खुशखबरी है आपके लिए, बहुत अच्छी खुशखबरी है। तो मन तो आपका भी खुश हो गया होगा, मैं भी अंदर से बहुत खुश हो गया हूँ कि जब भी आप लोगों को अवसर मिलता है तो बहुत जो मुझे ऊर्जा मिलती है शायद ही मैं इस चीज़ को व्यक्त नहीं कर पा रहा हूँ। और उम्मीद है कि इस खुशी के साथ आप लोग और भी ऊर्जा के साथ अपनी बाकी चीज़ें तैयारी के साथ आगे लेके चलोगे। भर्ती बोर्ड जाओ, इस पर जो कॉन्फिडेंशियल वाले हैं, एसआई वाले हैं, वो भी अपना एक सौ बहत्तर पद के लिए भी। और फिर से एक बार जो रिजल्ट रिवाइज होगा तो हो सकता है जल्द ही आपको पंद्रह बीस दिन में एक नई खुशखबरी मिले। बाकी कोई भी अपडेट के लिए Pariksha Plus से आप जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। कुछ भी आपके समस्या, कोई भी कुछ कहना चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा, उसका आपका पूरा जो समाधान हो सकता है वो टीम की तरफ से किया जाएगा। धन्यवाद सभी को।